तो इसको भी मैं थोड़ा सा पतला करूँगी। क्रीम आपकी इससे थोड़ी गाढ़ी होनी चाहिए और जो हमारी चिक्की है उसको भी हम क्रश करेंगे। साथ साथ ब्रेड की जो 2 स्लाइसेस है इसकी भी हम सेकंड लेयर लगाएंगे। और रेसिपी दोबारा से रिकैप कर देती हूँ जो आज हम बना रहे हैं, butter scotch pudding. Butter scotch pudding के लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले 1/3 कप शुगर लेनी है, उसको आपने फ्राइंग पैन में मेल्ट करना है। जैसे ही वो मेल्ट हो उसमें 1 टीस्पून बटर शामिल कीजिएगा, मिक्स कीजिएगा। उसके बाद आपने 1/4 कप बादाम, 1/4 कप काजू डाल के मिक्स करना है। और किसी भी ग्रीस की हुई ट्रे पे, ढकने पे, प्लेट पे, किसी भी चीज़ में आप उसको निकाल लें इस तरह से। ये देखें, ये निकाल लें आप और उसके बाद आप उसको क्रश कर लें, ठीक है। क्रश करने के बाद दूसरी तरफ कैरमल सॉस बनाना है। उसके लिए भी आपने 3/4 कप शुगर लेनी है, उसको मेल्ट करना है। उसमें आपने जब वो मेल्ट हो तो उसमें 1 टेबल स्पून बटर शामिल कर दें। चूल्हा बंद करने के बाद बटर शामिल करें, क्रीम शामिल करें 3 टेबल स्पून, अच्छा सा मिक्स करें और आप उसको रूम टेम्परेचर पे ले आएँ। आधा उसमें से आप निकाल लें थोड़ा सा और बाकी का जो है वो आपने 2 कप क्रीम लेनी है, उसको विप करना है अच्छा सा, गाढ़ी सी उसको बीटर से आपने फेंट लेना। ये वो वाली क्रीम है जो विपिंग क्रीम होती है जो हम केक्स वगैरह के लिए यूज़ करते हैं। टेट्रा पैक वाली हमने उसमें सॉस में, कैरेमल सॉस में यूज़ की है और जो विपिंग क्रीम है उसके लिए आपको ये वाली चाहिए होगी, ठीक है। इसमें आपने थोड़ा सा आधा जो आपने कैरेमल सॉस निकाला था वो मिक्स करना है, वो रख देना है। और जो बाकी का सॉस है इसमें अभी ब्रेक में मैं थोड़ा सा मिल्क शामिल करूँगी, क्योंकि आप इसकी कंसिस्टेंसी देखें, ये देखें ये गाढ़ी होनी शुरू हो गई। अब ये डिपिंग नहीं आपको नज़र आ रही होगी, गाढ़ी गाढ़ी। इसको मुझे थोड़ा सा पतला करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं ब्रेक में इसको पतला भी कर लूँगी, इसका चूरा भी कर लूँगी, ठीक है। और उसके बाद जो चिक्की है इसकी, इसको क्रश करने के बाद इसकी हम एक लेयरिंग करेंगे। उसके ऊपर हम ये क्रीम जिसमें कैरेमल सॉस मिक्स है वो अप्लाई करेंगे, सेकंड लेयर लगाएंगे ब्रेड की, फिर दोबारा से ये जिसमें मैं मिल्क मिलाऊंगी कैरेमल सॉस में, ब्रेड के ऊपर हम वो डालेंगे, फिर दोबारा से हम क्रश किया हुआ वो डालेंगे और उसके बाद फिर क्रीम लास्ट में डालेंगे। तो ये तमाम प्रोसीजर होगा, लेकिन अभी टाइम हो गया है एक छोटे से ब्रेक का। आपने कहीं नहीं जाना है, देखते रहिए Lazzat by Metro.